नमस्कार दोस्तों, मैं पवन, मेरे चैनल Techy Pawan में आप सबका स्वागत करता हूं। मेरे चैनल पर आपको संपूर्ण मनोविज्ञान, शिक्षा मनोविज्ञान, शिक्षा शास्त्र, बाल विकास, एक्ट्स, राइट्स, एनसीएफ 2005 और जितने भी शिक्षण से संबंधित टॉपिक्स हैं वो सभी मेरे चैनल पर आपको मिल जाएंगे। आप उन्हें प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं। आज का टॉपिक है शिक्षण विधियों की चौदहवीं विधि, समस्या समाधान विधि, Problem Solvin Method. इस विधि के जनक सुकरात और सेंट थॉमस है। इसके प्रमुख तथ्य हैं, नंबर वन, इस विधि के जनक जॉन डीवी आधुनिक जनक माने जाते हैं। नंबर दो, समस्या एक कठिनाई है जो बालकों द्वारा महसूस की जाती है। यह समस्या शारीरिक भी हो सकती है और मानसिक भी हो सकती है और इसी का समाधान इस विधि के माध्यम से किया जाता है। नंबर तीन, छात्र एवं अध्यापक मिलकर वैज्ञानिक तरीके से समस्या का समाधान करने का प्रयास करते हैं। नंबर चार, इस विधि का उद्देश्य छात्रों में समस्या समाधान की योग्यताएं विकसित करना है ताकि भावी जीवन में आने वाली समस्याओं का वह सामना कर सके। नंबर पाँच, यह विधि चिंतन स्तर का शिक्षण अधिगम कराती है। नंबर छः, समस्या समाधान विधि के पद, चरण या सोपान, कौन कौन सी स्टेप्स होती है इसमें? नंबर ए, सर्वप्रथम समस्या का चयन किया जाता है कि क्या समस्या है जिसका समाधान प्रस्तुत करें। फिर नंबर बी, समस्या को प्रस्तुत किया जाता है, समस्या के बारे में संपूर्ण जानकारी जुटाई जाती है। फिर सी, उपकल्पनाओं का निर्माण किया जाता है, तरीकों की खोज की जाती है कि किन तरीकों से इसका समाधान हो सकता है। फिर डी, उपकल्पना का या तरीकों का या विधि का चयन किया जाता है। फिर अंत में जब समस्या के समाधान के संबंध में सारा डाटा इकट्ठा हो जाता है तो उसका निष्कर्ष निकाला जाता है। फिर है सातवां पॉइंट, इस विधि द्वारा छात्र स्वयं करके सीखता है, यह भी बाल केंद्रित शिक्षण विधि है। नंबर आठ, छात्रों से विश्लेषण, संश्लेषण एवं तर्क शक्ति का विकास होता है। नौ, प्रत्येक समस्या का समाधान इस विधि से संभव है क्योंकि ये Problem Solvin Method है, तो हर प्रॉब्लम का इसमें सॉल्यूशन मिल सकता है इस विधि के द्वारा। नंबर दस, छात्रों में वैज्ञानिक दृष्टिकोण का विकास किया जाता है इस विधि के द्वारा। नंबर ग्यारह, यह केवल उच्च कक्षाओं में ही प्रभावशाली है क्योंकि उस लेवल के बच्चे ही एनालिसिस कर सकते हैं, छोटे बच्चों के लिए प्रभावशाली नहीं है। नंबर बारह, प्रत्येक विषय वस्तु और प्रकरण इस विधि के द्वारा नहीं पढ़ाया जा सकता। नंबर तेरह, समय, श्रम और धन बहुत ज़्यादा लगता है इसमें। नंबर चौदह, सीखने की गति इसमें धीमी होती है लेकिन इससे प्राप्त ज्ञान स्थायी होता है क्योंकि बालक स्वयं करके सीखता है।